एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल don't miss GK में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं सम्भल जिले में कुल कितने गांव, तहसील, ब्लॉक और जनसंख्या है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही छोटा है, आप इसे पूरा देखें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सम्भल जिला जो है भारत के उत्तर प्रदेश राज्य का एक जिला है। राज्य सरकार ने 28 सितंबर 2011 को नए ज़िले के रूप में बनाया सम्भल जिला। ज़िले का मुख्यालय जो है वो है बहजोई, जो ज़िले का मुख्यालय है। और अगर हम तहसील की बात करें कि सम्भल जिले में कुल कितने तहसील हैं, तो वर्तमान में सम्भल जिले में कुल तीन तहसील हैं, जिनके नाम हैं गुन्नौर तहसील, दूसरा है चंदौसी तहसील और तीसरा है संभल तहसील। ये तीन तहसील हैं वर्तमान में संभल ज़िले में। दोस्तों संभल ज़िले में कुल कितने गांव हैं, तो संभल ज़िले में कुल वर्तमान में कितने गांव हैं हम उस पर चर्चा करेंगे। जो कि गुन्नौर तहसील है उसमें तीन सौ पचासी गांव हैं, चंदौसी तहसील में दो सौ इकतालीस गांव हैं और संभल तहसील में चार सौ बाईस गांव हैं वर्तमान में। अगर इन तीन तहसील की संख्या को मिलाया जाए तो संभल ज़िले में कुल एक हज़ार अड़तालीस गांव हैं। अगर हम ब्लॉक की बात करें तो संभल ज़िले में कुल आठ ब्लॉक हैं। संभल ज़िले में चार विधानसभा सीटें हैं और संभल लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र एक है। संभल ज़िले में बारह पुलिस स्टेशन हैं। अगर हम जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार संभल ज़िले की जो आबादी है वो इक्कीस लाख बानवे हज़ार नौ सौ तैंतीस है, जिसमें पुरुष की जनसंख्या ग्यारह लाख इकसठ हज़ार तिरानवे है और महिलाओं की जनसंख्या दस लाख इकतीस हज़ार आठ सौ चालीस है। तो दोस्तों ये थी संभल ज़िले की एक छोटी सी जानकारी। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं कुछ नया लेके अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।